जीवन के सबर्ब में हम और आप अकेले थोईने चल रहे हैं हमको तो चलाती है हमारे घर में काम करने वाली वो काम वाली बाई काम वाली बाई आपके लिए इतने इंपोर्टेंट हो गई है कि एक जो घर की महिला है वो यूं वेट करती है फोन करती है कब आओगी तू और जो सहाब है घर के अगर काम वाली थोड़ी दिखने में सुन्दर है तो वो भी इंतजार करते दिखते हैं कि कब आओगी तू महिला जो है वो काम वाली को रखने से पहले बहुत सारी चीजे देखती है कि यार ये कामवाली जो है वो ज्यादा सुन्दर नहीं होनी चाहिए ज्यादा क्लीवेज दिखाती होई नहीं होनी चाहिए सीधी साधी होनी चाहिए ऐसा नहीं हो कि पल्लू गिराए, पल्लू उठाए और मर्द को एट्रैक्ट करें बहुत सारी कामवालियां ऐसी भी होती है जो मर्दों को एट्रैक्ट करती है तो आखिर हमारी इतनी निर्भरता क्यों हो गई है कामवाली पर और क्या ये सही बात है आज इस वीडियो के माध्यम से हम जानने की कोशिश करेंगे आज अगर आपको इस वीजित्र टॉपिक में इंट्रेस्ट आ रहा है और अगर आ रहा है तो आपको एक ही चीज़ करना है आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ने किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना है मेरा मेरी कामवाली की तरफ इतना ध्यान रुजान नहीं था लेकिन अभी मेरी वाइफ और उसका डिसकर्शन हो रहा था जो चुके चुके मैं सुन रहा था सामने आके तो नहीं सुन सकता हूँ न तो वाइफ प्रांड निकाल देगी कि तुमको इतनी इंट्रेस्ट क्या है कामवाली में लेकिन वो बाते कर रही थी और कामवाली क्या कहती है कि मेम साब दस दिन के लिए मैं नहीं आपाऊंगी और अरे दस दिन के लिए इसा मत करो फिर आपको साब को खाना कौन खिलाएगा वो तो मेरे हाथ का खाना खाते ही नहीं अच्छा ही लगता है साब को दवाई कौन देगा साब के कपड़े कौन धोएगा साब के रिए चाय बना के कौन देगा इत्ती शरी बाते करी तो फिर वो देखती थोड़ी थे बोले मिम साब फिर मैं साब को भी साथ में ले जाओं तब उसके पास जवाब नहीं था वो जो हमारे काम वाली आती है उसने तो टॉंट मारा था लेकिन मैंने तो इशारा ले लिया कि यार ये बोल रही है कि साब को भी साथ में ले जाओं मतलब इनके दिल में भी साब के लिए कुछ-कुछ होता है क्या अब अपनी तो यह अपन भेदबाव करते नहीं है आसपास की भावी हो, कोई विधवा औरत हो, आसपास रहने वाली, कोई कॉलेज की लड़की हो कोई काम वाली बाई हो, कोई भी हो, चलेगी अपने को तो अपन तो अक्षेकुमार को मानते हो कि ताने गोरी हो या काली हो, कोई भी चलेगी अपने को तो पैसे वाली हो, न हो तो भी चलेगी अपने से पैसा ले ले वो, फिर भी प्यार दे दे तो भी चलेगी आपको भी चलेगी न मैं जानता हूँ कोई भी चलेगी हम लोग इसी प्रकार के लोग हैं लेकिन मेरी वाइफ ने तो गजब कर दिया तो पोता होता है na वो पोता भी उसको मेरा कच्छह उसको पोता दे दिया है जब वो कच्छ को पानी में ढालती है उसको निचोड़ती है और जब उसके पोता लगाती है फिर पानी में डालती है उसको निचोड़ती है मैं इस तरफ देखती है कामवाली और जब मैं उसकी तरफ देखता हूँ मुझे और उस कच्छे के नीचे का जो एरिया है जिसको कच्छा जिस भाग को ढगता है मुझे और उस भाग को कुछ-कुछ होने लगता है लेकिन मैं आपको एक बात बता हो ना serious note की हमें कभी भी काम वाली पे इतनी निर्भरता नहीं रखनी चाहिए हमें अपने बच्चों को सिखाना चाहिए हमें खुद भी सीखना चाहिए कि by the way काम वाली नहीं आ रही है कोई कारण हो गया है काम वाली काम छोड़ के चली गई है तो हमें बिल्कुल handicap feel नहीं करना चाहिए हमें तयार होना चाहिए आपको बरतन माजना आना चाहिए आपको खाना बनाना आना चाहिए आपको चाय बनाना पोहे बनाना आना चाहिए आपको ओमलेट और मैगी बनाना आना चाहिए मैगी बनाना तो आपको आता ही है क्योंकि वो इतनी बुरी चीज़े ने हेल्थ की आपको इजी लियाती है पर अच्छे अची चीजे घर की साफ सफाई करना भी आना चाहिए कभी अच्छा मौका मिलता है कि आपकी वाइफ बाहर गई है और आपकी वाइफ को विश्वास ही नहीं है आप पर इसलिए उसने काम वाली को बुलाया भी नहीं है यह हो सकता है कि कामवाली खुदी आपसे डरती है कि यह तो साथ बड़े कामुग टाइप के हैं बड़े सेक्सी टाइप के हैं पता नहीं कब हाथ धर ले कब मुझे बिस्तर पे खीश ले खुदी कामवाली को confidence नहीं है आप पे और वो आई नहीं रही है मेमस आपको बोलाएं कि हाँ मैं आऊंगी पर फोन करके बोलाएं कि नहीं मैं आनी सकती है कोई कारण बना दिया है तो आपके पास अच्छा मौका है आपको अपना हार ट्राइ करना चाहिए खाना बनाने के लिए आपको ट्राइ करना चाहिए कि घर में बिखरी होई चीजों को कैसे आप सवार सकते हैं कैसे आप घर को सुंदर रख सकते हैं अगर आप सारी चीजेस बिल्कुल बर्तन मिमाँ लोगे ओर घर की सारी चीजेस समाल लोगे तो आपकी पत्नी आईएगी कि कभी भी मेट पर इतनी दिर्वरता मत रखो कि आपका जीवन ही रुख जाए। लॉकडाउन पर टाइम पर क्या हुआ मालू मैं ना कि मेट नहीं आती थी और भहुत सारे लोगों को प्रॉबलम हुई। सेलिबिटीज भी साले काम करते करते इंस्टाग्राम रील डाल डाल के अपना काम चला रहे थी, काम था नहीं उनके पास। लेकिन हम लोग उस पीरियेट में से घर पे बंद रहे, काम वाली भी नहीं आई। बहुत सारे लोगों को प्रॉबलम हुई। उन लोगों को ज्यादा प्रॉबलम हुई कि जिनको काम नहीं आता था, जिनकी निर्भरता उनकी मेड पर उनकी काम वाली बाई पर पूरी तरीके से थी। निरिभरता रखो पर इतनी भी निरिभरता मैं तो कहा रहा हूँ कामवारी पर भी नहीं किसी पर ही मत रखो अपना हाथ पर अपने को भरोसा होना चाहिए हर काम आना चाहिए ओके जो भी information मैंने दी आपको अच्छी लगी होगी आप surely इन tips को follow करें टिप्स को कामवारी को पठाने के tips नहीं लेकिन काम सीखने के नए tips फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसे interesting tips आपके साथ साजा करते हुए तब तक के लिए bye, take care friends